पहले सऊदी अरब में शराब बेचने की सख्त मनाही थी। सऊदी अरब की CIC, जो एक सरकारी संगठन है, ने घोषणा की कि एक नया शराब स्टोर सऊदी की राजधानी Riyadh में स्थित होगा। आने वाले हफ्तों में स्टोर खुलने की उम्मीद है। आश्चर्यजनक! इस्लामिक देश होने के नाते शराब पर सख्त प्रतिबंध था, उन्होंने इस शराब की दुकान को अनुमति कैसे दे दी? CIC नियमों के साथ एक स्पष्टीकरण भी जारी करती है। दुनिया के अलग-अलग हिस्सों से सऊदी पहुंचने वाले राजनयिक शराब खरीद सकेंगे। हालांकि मुस्लिम राजनयिकों को शराब खरीदने की इजाज़त नहीं होगी। ये सख्ती से गैर मुसलमानों तक ही सीमित रहेगा। वे सीधे शराब नहीं खरीद पाएंगे, एक प्रक्रिया है। राजनयिक सीधे जाकर दुकान पर शराब नहीं खरीद पाएंगे। ग्राहकों को एक मोबाइल ऐप के माध्यम से पंजीकरण कराना होगा और सऊदी विदेश मंत्रालय से क्लियरेंस कोड प्राप्त करना होगा। वे इसे स्टोर पर दिखा सकते और फिर खरीदी कर सकते हैं। हालांकि एक महीने में उन्हें केवल एक निश्चित मात्रा में शराब खरीदने की अनुमति होगी। मुस्लिम दूतावासों के राजनयिकों को शराब पीने की इजाज़त नहीं होगी। अभी ये स्पष्ट नहीं है कि अन्य गैर मुसलमान प्रवासियों को भी स्टोर से शराब खरीदने मिलेगी या नहीं। एक बार अपडेट जारी होने पर हम आपको बता देंगे। सऊदी के क्राउन प्रिंस मोहम्मद बिन सलमान ने कहा कि उन्होंने ये फैसला एक वजह से लिया है। प्रिंस ने कहा कि उनके पास एक योजना है जिसे विजन 2030 के नाम से जाना जाता है। भविष्य में जब देश में तेल खत्म हो जाएगा तो वे अर्थव्यवस्था को कैसे संभालेंगे, इसलिए उन्होंने शराब की दुकान खोलने का निर्णय लिया। ऐसी बिक्री से भविष्य में अर्थव्यवस्था को मदद मिलेगी। प्रिंस ने कहा कि पहले गैर मुसलमानों को देश में आने की इजाज़त नहीं थी।
अब उन्होंने नियम बदल दिए हैं और विभिन्न धर्मों के लोग देश में आ सकते हैं। आप सभी जानते होंगे कि सऊदी में सख्त नियम है जहां महिलाओं को पूरा ढकने वाला बुर्का पहनना पड़ता है। नियम में ढील दी गई है। पहले सामाजिक कार्यक्रमों में केवल पुरुषों को ही अनुमति थी, महिलाओं को कहीं जाने की इजाज़त नहीं थी। अब महिलाओं को कार्यक्रम में शामिल होने की इजाज़त है। अन्य नियमों के साथ साथ सार्वजनिक स्थानों पर पुरुषों और महिलाओं का अलगाव भी बंद हो गया है। सऊदी में महिलाओं को गाड़ी चलाने की सख्त मनाही थी, केवल पुरुष को ही अनुमति थी। अब महिलाओं को गाड़ी चलाने की इजाज़त मिल गई है और नियमों में धीरे धीरे बदलाव किए जा रहे हैं। देश नए उद्योगों और कंपनियों को भी प्रोत्साहित कर रहा है। इसका उद्देश्य सऊदी नागरिकों के लिए नौकरियां जोड़ना और अर्थव्यवस्था को बढ़ाना है। देश को ये सुनिश्चित करना चाहता है कि 2030 में जब तेल नहीं होगा, इससे पहले हर किसी के पास नौकरी हो।